तो Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और एक बार फिर से आप सभी का welcome है, स्वागत है आज की इस वीडियो के अंदर। बात करेंगे करंट मार्केट सिचुएशन की और साथ के साथ बात करेंगे क्या इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है, सारी अपडेट कवर करेंगे। मार्केट की सिचुएशन हम डेली ही कवर करते हैं। अगर आप देखो कोई भी चेंज मार्केट में देखने को नहीं मिल रहा है। अगर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, आप देखो रिसेंटली आपको पता है एक दो महीने का भी अगर हम मार्केट की सिचुएशन देख लें, बिटकॉइन सत्रह हज़ार पाँच सौ का बांध तोड़ के कहाँ गया, fifteen thousand four hundred five hundred का बॉटम लगा रखा है। क्यों हुआ ये सब? जब एफ टी एक्स दिवाली हुई उसकी वजह से हुआ है ना, मार्केट क्रैश हो गया। और फोर्टीन दिसंबर को जब इंटरेस्ट रेट का डिसीजन आया ना एफ ओ एम सी का, उससे पहले बिटकॉइन अठारह हज़ार तक पहुंच गया। आप देखो पंद्रह हज़ार को भी टच कर लिया एक महीने के अंदर और अठारह हज़ार को भी टच किया और वापस से है जो है आप देखो सेवनटीन थाउजेंड डॉलर पे भी नहीं टिक पाया बिटकॉइन। और जब से ये अठारह हज़ार से नीचे आया है, सोलह हज़ार सात सौ आठ सौ पे ही आके टिका है। सत्रह हज़ार को भी टच कर एक बार किया और वापस नीचे आ गया। एक चीज़ अगर आप नोटिस करेंगे कि सत्रह हज़ार को भी ब्रेक नहीं कर पा रहा है बिटकॉइन, तो यहीं से एक सिग्नल आपको क्लियर मैसेज मिल रहा है बिटकॉइन की तरफ से कि भैया आने वाले टाइम में कुछ बड़ा खेल यहाँ पे हो सकता है। जो सत्रह हज़ार को भी टच नहीं कर पा रहा है, ब्रेक नहीं कर पा रहा है, तो हो सकता है बिटकॉइन में एक डंप आपको देखने को मिले। ठीक है, कॉइन की एक बड़ी कैंडल तोड़ देगी पंद्रह हज़ार चार सौ पाँच सौ के लेवल को भी। बस अब यहाँ पे दरकार है तो एक बैड न्यूज़ की। जैसे ही वो बैड न्यूज़ मार्केट में आती है वैसे ही मार्केट रिएक्शन ज़रूर देगा। और यही आप देखो मार्केट में हो रहा है। एक टाइम भी ऐसा चल रहा है, आप देखो क्रिसमस न्यू ईयर का टाइम आने वाला है, ईयर एंड का टाइम चल रहा है। तो अगला ये जो अगले जितने भी सेवन टू एट डेज़ हैं इस साल के, वो बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केट के लिए। मार्केट क्या करता है ये देखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। बी एन बी चल रहा है ट्वेंटी फाइव डॉलर पे, इथेरियम बारह सौ अठारह डॉलर पे, और थोड़े से ऑल्ट कॉइन्स में आपको टू परसेंट की ग्रीनरी देखने को मिल जाएगी, चाहे डॉज कॉइन हो, मैटिक हो। थोड़ा सा गेनर लिस्ट पे नज़र मार लेते हैं। आप देखो एफ टी टी जो F T X exchange crash हो चुकी है, उसी का टोकन एफ टी टी आपको पता है बहुत बुरी तरह क्रैश हुआ था। आप देखो एफ टी टी काफ़ी अच्छा पंप कर रहा है इस टाइम पे, ट्वेंटी टू परसेंट ऊपर चल रहा है। उसके बाद जी टी ओ कॉइन, सोया हुआ कॉइन मार्केट में सेकेंड टाइम पंप करता हुआ, अभी रिसेंटली ये कॉइन जागा है काफ़ी टाइम के बाद। एम टी एल है, उसके बाद ए सी एच है, एल्कमी पे है, एल एस के है, स्पेल है जो कि कल से ही पंप कर रहा है। तो ये कुछ गेनर लिस्ट है आज की। ठीक है, पहली अपडेट की बात कर लें तो वो आ रही है रशिया की तरफ से। Russia to legalise crypto for international trade. मतलब अगर आप देखो रशियन ऑफिशियल्स रशियंस ऑफिशियल्स ने अनाउंसमेंट कर दिया है यहाँ पे that the country will legalise the use of crypto currency. Crypto currency का यूज़ करेगी रशियन मतलब कंट्री। और अगर आप देखो यहाँ पे for international trade in January 2023 and a move to circumvent the western sanctions. तो एक सैंक्शंस भी आपको पता है लगे हुए हैं क्योंकि रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है काफ़ी टाइम से, लेकिन एक अच्छी बात है कि रशिया में जो है क्रिप्टो करेंसी का यूज़ होगा एज अ पेमेंट, किसके लिए, फॉर इंटरनेशनल ट्रेड के लिए। और ये यहाँ पे जो है आप देखो रशियन ऑफिशियल्स की तरफ से जो है एक तरह से बहुत अच्छा अनाउंसमेंट कि क्रिप्टो को एज अ पेमेंट यूज़ किया जाएगा इंटरनेशनल ट्रेड के लिए। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है बिटकॉइन को लेके। Legendary investor Bill Miller still bullish on bitcoin. जी हाँ, Bill Miller thinks that bitcoin has held up well considering the upheavals in the crypto market. Next update आ रही है Indian state police to use blockchain to protect informant anonymity. जी हाँ, इंडियन स्टेट पुलिस की अगर जहाँ तक हम बात करें तो Tamil Nadu idol wing police launched a blockchain initiative to ensure anonymity for informants. तो एक तरह से एक तरह से आप देखो अभी रिसेंटली पॉलीगॉन की पॉलीगॉन को यूज़ किया गया था किसके लिए, यूपी पुलिस के ज़रिए, किसके लिए किया गया था, कंप्लेंट पोर्टल के लिए, है ना। और ऐसे ही अब यहाँ पे देखो ब्लॉकचेन का यूज़ हो रहा है और इस बार जो ब्लॉकचेन का यूज़ किया जा रहा है वो तमिलनाडु आइडल विंग पुलिस की जहाँ तक हम बात करते हैं तो एक तरह से पुलिस जो है आप देखो यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है ब्लॉकचेन का। और ये एक बहुत अच्छी बात है कि ब्लॉकचेन आपको पता है बहुत ज़्यादा यूज़फुल टेक्नोलॉजी है और बहुत ज़्यादा यूज़ इसका टाइम टाइम पे होता भी रहता है और आगे बहुत ज़्यादा यूज़ होने भी वाला है। तो ये यहाँ पे एक और यूज़ होता हुआ ब्लॉकचेन का, है ना। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है डिजिटल रुपी को लेकर। आपको पता है इंडिया में सीबीडीसी लॉन्च हो चुका है, जो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी है, जिसको आप डिजिटल रुपी, ई रुपी भी बोल सकते हो। और digital rupee will wipe out all the black money claim RBI official. मतलब डिजिटल मनी यहाँ पे क्या करने वाला है, जितना भी ब्लैक मनी है उसको यहाँ पे पूरी तरह से जो है वाइप आउट करने का काम यहाँ पे डिजिटल रुपी करेगा। And the RBI chief executive Ajay Chaudhary claim that the digital rupee is a milestone as it will erase black money from the market. ये एक बहुत अच्छी बात है कि अगर आप देखो Digital Rupee को यहाँ पे अगर लेके आए हैं। और एक सबसे बड़ी बात अगर आप देखो, क्रिप्टो करेंसी के साथ भी कहीं ना कहीं जो है सीबीडीसी का जो है कंपटीशन है एक तरह से, है ना। लेकिन क्रिप्टो करेंसी को लेके आरबीआई का कुछ अलग ही रुख है, है ना। वो अभी हमने रिसेंटली जो आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं, उन्होंने भी यहाँ पे कहा कि क्रिप्टो की वजह से जो है एक फाइनेंशियल क्राइसिस हमको देखने को मिल सकता है, है ना। और इसके साथ साथ अगर आप देखो सीबीडीसी को लेके एक अलग रुख है, क्रिप्टो को लेके अलग रुख है, लेकिन यहाँ पे अब आरबीआई ऑफिशियल्स की तरफ से ये निकल के आ रहा है कि Digital Rupee Wipe Out कर देगा ब्लैक मनी को मार्केट से। नेक्स्ट हम बात करेंगे गियर बॉक्स कॉइन के बारे में, जिसको आप गियर भी बोल सकते हो, ठीक है। इस कॉइन की कुछ लिस्टिंग्स हुई हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। एक साथ लिस्टिंग हुई है और कौन सा है ये कॉइन। अभी आप करंट प्राइस देखोगे वन रुपी नाइन पे चल रहा है मतलब, और इसका डॉलर में प्राइस देखोगे तो zero point zero double two के ऊपर है। अगर हम एक्सचेंजेस में जाते हैं तो अभी आप देखो ओकेक्स के ऊपर Huobi, L bank, MEXC global, CoinEx, Gate IO, सबसे बड़ी बड़ी एक्सचेंजेस पे ये लिस्टेड हुआ है। एक साथ लिस्टिंग हुई है इसकी। 24 आवर का चार्ट है, क्योंकि एक अगर आप देखो मार्केट के अंदर नया क्रिप्टो आया और अगर आप देखो 21 दिसंबर का ही इसका ऑल टाइम हाई है, 21 दिसंबर का ही इसका ऑल टाइम लो है। वन रुपी सिक्सटी पे लॉन्च हुआ और टू रुपीज़ फिफ्टी थ्री का इसने हाई लगा रखा है। वहाँ से अभी 24% नीचे चल रहा है गियर बॉक्स। तो ये है इनका official Twitter page, composable leverage protocol, open a credit account and use leverage on your favourite DeFi protocols. कुछ इस तरह का आपको इंट्रोडक्शन देखने को मिलेगा गियर बॉक्स का, है ना। तो पहली अगर लिस्टिंग देखोगे, new listing on Huobi global, deposit open हो गए थे ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर से ही, है ना, और हुआबी के ऊपर इसकी लिस्टिंग हुई। उसके बाद ओकेक्स एक्सचेंज ने भी इसको लिस्ट कर दिया, है ना। अगर आप देखोगे gear, the native token of gear box protocol, और यहाँ पे एक तरह से लिस्टिंग ओकेक्स ने भी कर दी हुआबी के साथ। और आज ही लिस्टिंग हो गई एल बैंक के ऊपर भी। अगर आप देखो new listing gear box will be listed on L bank, तो एल बैंक भी यहाँ पे पीछे नहीं है, डिपॉजिट ओपन हो चुके, ट्रेडिंग भी आज से शुरू होगी 23 दिसंबर से, और विड्रॉल भी आपको मिलने लग जाएंगे 25 ऑफ दिसंबर से। तो गियर बॉक्स तीन एक्सचेंज लिस्टिंग, इसके साथ साथ मैक्सी ग्लोबल भी कहाँ पीछे रहने वाली थी, और gear USDT trading is now live on MEXC global. MEXC global पे भी इसकी लिस्टिंग हो गई। तो बड़ी बड़ी एक्सचेंजेस पे एक साथ लिस्टिंग हुई है इस कॉइन की। थोड़ा गियर बॉक्स पे आप फोकस कर सकते हैं, ठीक है।
और हो सकता है आने वाले टाइम में Binance के ऊपर भी लिस्ट हो जाए ये कॉइन और बाकी जितनी एक्सचेंजेस बची हैं वो भी इसको लिस्ट कर दें, तो लिस्टिंग का बेनिफिट ज़रूर मिल सकता है। तो ये थी गियर बॉक्स को लेके, ठीक है। थोड़ा नया कॉइन है तो आप थोड़ा इसके ऊपर रिसर्च भी करें, बाकी जो अपडेट रहेंगे हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात करें तो वो है फ्लोकी इनू के कैंपेन के बारे में। अभी रिसेंटली हमने ओकेक्स की लिस्टिंग आपके साथ शेयर की थी और साथ के साथ लंदन का कैंपेन जो है वो ऐड यहाँ पे शुरू हो चुकी हैं। Floki ads are live live in London. अगर आप देखो these ad will run through Christmas and New Year on 35 large format premium LED screens in high impact location will help create awareness for our metaverse game Valhalla. तो इनकी जो मेटावर्स गेम है उसका भी यहाँ पे जो है पूरी मार्केटिंग चल रही है, सब ऐड लग चुकी हैं लंदन के अंदर। And the ads also feature OKX as the biggest exchange to buy Floki. तो ये कुछ एड्स की तस्वीरें हैं, अगर आप देखोगे कुछ झलक्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी, वलहल्ला है ना। तो कुछ इस तरह की यहाँ पे लंदन के अंदर कैंपेन चल रहा है, किसका, फ्लॉकी इनू का। तो ये थी आज की कुछ अपडेट्स। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कोई क्वेश्चन है, सवाल है, पूछ सकते हैं। अ, किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी जो रिसर्च है वो ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।